चलो बच्चों, तो आज हम लोग s.s. में चैप्टर नंबर 11 कंटिन्यू करते हैं, जिसका नाम है indian judiciary. देखो, कल हमने इस वीडियो में हमारे indian judiciary के बारे में समझा था ना, कि हमने देखा था कि हमारी जो indian judiciary है वो एकदम सिस्टमेटिकली वर्क करती है। यहाँ पर जितने भी कोर्ट, जितनी भी अदालतें आई हुई हैं वो स्टेप बाय स्टेप आई हुई हैं, कि जिनमें सबसे छोटे लेवल पर, मतलब समझो जो सिटी लेवल पर आते हैं, तो वो सिटी लेवल पर जो अदालत होती है उसे हम लोग डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट कहते हैं। कहते हैं ना डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, जो हर एक सिटी में होती है। उसके बाद अगर हर एक स्टेट की बात करें कि पूरे स्टेट में कितनी अदालतें होती हैं, तो वो कहलाती है हाई कोर्ट। पूरी स्टेट में एक मेन कोर्ट, वो हाई कोर्ट कहलाती है। और पूरी कंट्री के लिए, पूरे देश के लिए जो सबसे बड़ी अदालत आती है तो वो सुप्रीम कोर्ट कहलाती है। सही बात है ना। जिनके अंदर सुप्रीम कोर्ट के बारे में कल हमने समझा था, सुप्रीम कोर्ट कैसे काम करती है, उनके फंक्शंस, उनके जजेस की क्वालिफिकेशन, ये सब चीज़ें कल हमने देखी थी ना। आज हम लोग दूसरी कोर्ट के बारे में समझें जो है हाई कोर्ट। हाई कोर्ट क्या कहलाती है? तो हाई कोर्ट वो कोई भी स्टेट की सबसे बड़ी कोर्ट कहलाती है, है ना। कोई भी स्टेट में, जैसे हमारे गुजरात में, तो गुजरात की सबसे बड़ी कोर्ट तो वो हाई कोर्ट कहलाती है। हमारे गुजरात की कोर्ट अहमदाबाद में आई हुई है। तो ऐसे हर एक स्टेट में, हर एक स्टेट में ऐसी एक एक हाई कोर्ट आई हुई है, ठीक है। लेकिन कुछ जो है वो समझो स्पेशल भी है, कुछ स्टेट स्पेशल कहलाते हैं, कि जैसे कि आपको पता है पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, ये तीन स्टेट है ना, तो इन तीनों स्टेट की मिलाकर एक ही हाई कोर्ट है। जनरली तो हर स्टेट में अलग-अलग हाई कोर्ट होती है, लेकिन यहाँ पर पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़ ये तीन ऐसे स्टेट हैं कि जिनको मिलाकर एक ही हाई कोर्ट आई हुई है। इनके अलावा आसाम के पास में अगर देखो ना, तो आसाम के पास में सेवन स्टेट्स है, सात स्टेट, तो सेवन स्टेट्स की मिलाकर एक हाई कोर्ट आई हुई है, कि जिनमें आसाम, मणिपुर, मेघालय, नागालैंड, त्रिपुरा, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, तो इन सब स्टेट्स मिलाकर एक ही हाई कोर्ट है, है कि नहीं। तो देखो जनरली सिर्फ इन दो को छोड़कर, एक ये पंजाब, चंडीगढ़, हरियाणा और दूसरा ये आसाम के सेवन स्टेट्स, इन दो को छोड़कर बाकी के सभी स्टेट्स में हमारे इंडिया में एक एक हाई कोर्ट आई हुई है। ये हाई कोर्ट वो स्टेट लेवल पे एपेक्स कोर्ट कहलाती है, मतलब स्टेट की सबसे बड़ी कोर्ट।
हाई कोर्ट में कितने जजेस काम करते हैं पता है? उनमें एक तो चीफ जस्टिस होता है, समझो चीफ जज एक मेन जज होता है, और उसके अंडर काम करने वाले वो जजेस वो हर एक स्टेट में अलग अलग होते हैं, फिक्स नहीं होता। हर एक स्टेट के लिए वो फिक्स नहीं होते। हमने पता है सुप्रीम कोर्ट में ऐसा देखा था कल कि सुप्रीम कोर्ट में एक चीफ जस्टिस होता है, एक मेन जज होता है और उसके नीचे 28 दूसरे जजेस काम करते हैं। जबकि हाई कोर्ट में ऐसा नहीं, हाई कोर्ट में एक मेन जज होता है लेकिन उसके नीचे काम करने वाले जजेस फिक्स नहीं होते। कोई स्टेट में ज़्यादा तो कोई स्टेट में कम होते हैं। उसमें जो मेन होता है ना चीफ जस्टिस, उसे कौन अपॉइंट करता है पता है? कंट्री का प्रेसिडेंट। कंट्री का प्रेसिडेंट वो चीफ जस्टिस को अपॉइंट करता है और इसके साथ साथ इसके साथ साथ जो हमारे स्टेट का जो गवर्नर हुआ वो उन्हें हेल्प करते हैं। मतलब समझो कि हमारे कंट्री के प्रेसिडेंट वो हर एक स्टेट के गवर्नर के साथ मिलकर वो ये चीफ जस्टिस को सिलेक्ट करते हैं। फिर वो चीफ जस्टिस अपने वर्क के हिसाब से, अपनी नीड के हिसाब से दूसरे जजेस को सिलेक्ट करते हैं। फिर वो चीफ जस्टिस को जब भी जितने भी जज की ज़रूर हो तो वो दूसरे जजेस को वो सिलेक्ट करता है। ठीक है, इसलिए हाई कोर्ट के जजेस वो सभी स्टेट में सेम नहीं होते, किसी में कम किसी में ज़्यादा होता है। अगर उनकी क्वालिफिकेशन आप लोग देखो ना कि भाई इनकी क्वालिफिकेशन क्या है, हाई कोर्ट का जज बनना हो तो, तो उसके लिए भी सबसे पहले तो वो इंडिया का सिटीज़न होना चाहिए। दूसरा कि हाई कोर्ट का जज बनने के लिए उसे कम से कम हाई कोर्ट से नीचे वाली जो कोर्ट आती है, ठीक है ना, जैसे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हुई या दूसरी तालुका कोर्ट हुई, ऐसे कोई भी कोर्ट में कम से कम 10 साल तक एज अ जज, जज की तरह वर्क उसका होना चाहिए। ठीक है, या तो और करके दिया हुआ है, या तो फिर कोई भी दूसरी हाई कोर्ट में, कोई भी तरह की हाई कोर्ट में 10 साल तक कम से कम उसे एज अ एडवोकेट, वकील की जॉब उसकी होनी चाहिए। ठीक है, मतलब अगर हाई कोर्ट का जज बनना हो ना तो दूसरी कोई उससे छोटी कोर्ट में कम से कम 10 साल तक उसकी जज की नौकरी होनी चाहिए, कम से कम 10 साल तक। या तो फिर दूसरी कोई हाई कोर्ट में ही कम से कम 10 साल तक उसकी एडवोकेट की मतलब वकील की जॉब होनी चाहिए। या तो फिर और करके जो आखिरी में देते हैं कि वो प्रेसिडेंट या तो गवर्नर की नज़र में, प्रेसिडेंट या तो गवर्नर की नज़र में कोई फेमस एडवोकेट या जूरिस्ट होना चाहिए, कोई फेमस जज या तो वकील होना चाहिए। कि अगर प्रेसिडेंट को ही लगे कि नहीं भाई ये वकील बहुत अच्छा है तो वो प्रेसिडेंट खुद सामने से उसको सिलेक्ट कर सकता है कि हाँ ये भाई ये पर्सन वो हाई कोर्ट का जज बनने के लायक है।
ठीक है, और उसकी एज भी 62 इयर्स से ज़्यादा होनी चाहिए नहीं। एज मैक्सिमम कितनी होनी चाहिए? 62 इयर्स, उससे ज़्यादा नहीं। कि इनकी जो टाइम लाइन होती है ना, हाई कोर्ट के जज जो होते हैं उनका अगर टाइम पीरियड आप लोग कहो तो वो 62 इयर्स का ही होता है। मतलब कि 62 इयर्स में फिर गवर्नमेंट उन्हें रिटायर कर देती है कि अब भाई आप हाई कोर्ट के जज बन सकते नहीं हो, ठीक है ना। 62 के बाद उन्हें रिटायर कर दिया जाता है। और दूसरा कि अगर हाई कोर्ट के जज को बीच में अगर निकालना हो ना, जनरली उसकी एज तो वही 62 की हो जाए उसके बाद उसको रिटायर करते हैं, लेकिन अगर बीच में ही हाई कोर्ट के जज को निकालना हो तो उसके लिए भी स्पेशल प्रोसीजर आती है, जो हमने सुप्रीम कोर्ट में भी समझी थी ना, एक इम्पीचमेंट प्रोसीजर। तो वैसे ही हाई कोर्ट के लिए भी ऐसी इम्पीचमेंट प्रोसीजर आती है कि जिसमें जो स्टेट पार्लियामेंट है, हर एक स्टेट में जो विधानसभा और विधान परिषद आया हुआ होता है, कि उनमें हाई कोर्ट के जज के खिलाफ वोटिंग होती है। हाई कोर्ट के जज के खिलाफ वहाँ पे वोटिंग की जाती है, सबूत इकट्ठे किए जाते हैं कि अगर सब लोग ये कहते हैं कि हाई कोर्ट का जो जज है वो सही से काम नहीं कर रहा है या उसने कोई गलत काम किया, और उसके बाद वोटिंग की जाती है जिसमें 66% से ज़्यादा लोग अगर ऐसा कहते हो कि हाँ भाई हाई कोर्ट का जज गलत है, तो उसके खिलाफ फिर ये केस चलता है और उसे उसकी जॉब से हटा दिया जाता है। हाई कोर्ट के जज की पोस्ट से उसे हटा दिया जाता है फिर, ठीक है। बाकी हाई कोर्ट के जज को भी हटाना वो इतना आसान नहीं है। और ये हाई कोर्ट का वर्क क्या है, ये उनके जजेस के बारे में तो समझा। जो दूसरा पॉइंट आता है कि power and jurisdiction of the high court, कि हाई कोर्ट का क्या-क्या वर्क है, कि जिनमें सबसे पहले ओरिजिनल ज्यूरिडिक्शन। ओरिजिनल ज्यूरिडिक्शन मतलब ओरिजिनली या मेन हाई कोर्ट का वर्क क्या है, इसमें कौन-कौन से केसेस होते हैं। तो हाई कोर्ट में भी ऑलमोस्ट हर तरह के केसेस वहाँ पर लड़े जाते हैं, खासकर कोई भी तरह के सिविल केसेस, क्रिमिनल केसेस, तो वो सब केसेस यहाँ पर होते हैं हाई कोर्ट में, ठीक है। या तो फिर कोई दो डिस्ट्रिक्ट के बीच में, कोई दो सिटी गवर्नमेंट जो कह-, कहते हैं, जो म्यूनसिपालिटी कहते हैं, कि अगर उनके बीच में अगर कोई भी तरह का डिस्प्यूट होता हो तो वो डिस्प्यूट वो यहाँ हाई कोर्ट में लड़ा जाता है, ठीक है ना। हाई कोर्ट में मेन केसेस वो होते हैं जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में ना आ पाते हो। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के लिए अगर वो केसेस बहुत बड़े हो तो वो केसेस हाई कोर्ट में ट्रांसफ़र किए जाते हैं, ठीक है। ये उनका ओरिजिनल ज्यूरिडिक्शन। खासकर जब कोई बड़े, क्या कह सकते हैं कि कोई क्रिमिनल केसेस अगर हो, बहुत बड़ा क्रिमिनल, भाई किसी का कोई बहुत, कोई बड़-, बड़े गुंडे ने अगर किसी का मर्डर कर दिया हो तो वो केसेस समझो कोई छोटी सिटी में नहीं लड़ा जाता, उस केस को डायरेक्टली हाई कोर्ट में ट्रांसफ़र करते हैं, तो ऐसे क्रिमिनल या सिविल केसेस कि जिसमें लाखों करोड़ों की अगर कोई प्रॉब्लम हो, कि जैसे अगर कोई दो परिवार वाले आपस में झगड़ पड़ते हो कोई ज़मीन मकान के लिए, और वो ज़मीन भी कोई छोटी मोटी नहीं, करोड़ों की अगर कोई ज़मीन हो, तो उनका केस डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में नहीं लड़ा जाता, उसका केस सीधा जाता है हाई कोर्ट में। तो ये उनके ओरिजिनल ज्यूरिडिक्शन में आता है। और दूसरी अगर बात करें वो आता है अपीलिएट ज्यूरिडिक्शन। अपीलिएट मतलब क्या कि भाई अपील करना। जैसे हमने कल भी बात की थी कि हाई कोर्ट से नीचे वो आते हैं अलग अलग डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, है ना, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट या सबॉर्डिनेट कोर्ट्स होते हैं। कि जनरली अगर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में कोई भी तरह की प्रॉब्लम हो ना, उसके अंदर अगर कोई भी तरह की प्रॉब्लम होती हो और उनका केस का जो समझो रिजल्ट है वो कोई पर्सन को पसंद ना आता हो, कि जैसे अगर मैं डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में कोई केस लड़ रहा हूँ, बराबर, मेरा कोई केस चल रहा है और वो केस में जो जज ने फैसला सुनाया ना, वो फैसले से मैं सेटिस्फाइड नहीं हूँ, कि अगर मुझे वो फैसला पसंद नहीं आया, बराबर, तो फिर क्या किया जाएगा कि अगर मुझे फैसला पसंद नहीं आया ना, तो उसकी अपील मैं हाई कोर्ट में दे सकता हूँ। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से ऊपर हाई कोर्ट में मैं उसकी अपील भेज सकता हूँ। अपील मतलब एक तरह की रिक्वेस्ट भेज सकता हूँ, जिसे पिटीशन कहते हैं, ठीक है ना। पिटीशन कल सुप्रीम कोर्ट के बारे में भी बताया था ना, बराबर ना। तो वो पिटीशन कहलाती है, एक रिक्वेस्ट कहलाती है जो मैं पहले हाई कोर्ट में भेजूंगा कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जो मेरा केस चला उस केस का रिजल्ट मुझे समझ में नहीं आया, तो प्लीज़ वो केस फिर से रीओपन करो, वह फिर से वो केस लड़ा जाए। तो अगर हाई कोर्ट को सही लगता है कि हाँ भाई इसने जो रिक्वेस्ट भेजी है, इसने जो पिटीशन भेजी है वो पिटीशन करेक्ट है, तो ही हाई कोर्ट वो मंजूरी देता है और उस केस को फिर आगे चलाता है। लेकिन अगर हाई कोर्ट कोई नहीं अच्छा लगे ना कि नहीं भाई ये केस जो है वो सही नहीं है, जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने फैसला सुनाया वही करेक्ट है और कुछ भी नहीं, तो इसकी वजह से वो केस फिर हाई कोर्ट में नहीं जाता, बराबर ना। और ये अपीलिएट ज्यूरिडिक्शन में भी कुछ टाइमिंग होता है कि जैसे अगर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में कोई फैसला सुना है ना, भाई मेरा मेरा केस अगर यहाँ डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में चल रहा है, कोई सिटी की कोर्ट में चल रहा है, उसका फैसला मुझे पसंद नहीं आया, तो कुछ टाइमिंग के अंदर, कुछ सालों के अंदर ही मुझे वो रिक्वेस्ट हाई कोर्ट में भेजनी चाहिए। मतलब मेरा केस आज हो गया और उसके दस साल बाद अब मुझे लग रहा है कि नहीं नहीं वो केस तो फिर से लड़ना चाहिए, कि अब वो केस मैं आगे हाई कोर्ट में जाके लड़ूंगा, कि दस साल बाद मुझे ऐसा याद आ रहा है तो वो नहीं चलेगा, ठीक है। वो कोर्ट सब ऐसे ही फ्री थोड़ी बैठी है कि आप दस साल पुराना केस आपको अचानक इच्छा हो जाती है कि चलो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में नहीं हुआ तो अब हाई कोर्ट में लड़ूंगा, हम्म, तो वो दस साल बाद आप शुरू करोगे तो वो ऐसे ही हाँ कह देगी, नहीं होगा ना ऐसा।
उनका कुछ टाइमिंग होता है कि कुछ सालों के अंदर, कुछ टाइमिंग के अंदर ही अगर आप लोग हाई कोर्ट में रिक्वेस्ट भेजते हो ना तो ही वो एक्सेप्ट करेंगे, नहीं तो नहीं करेंगे। ठीक है, ये सब एपिलिएट ज्यूरिडिक्शन में आया। और दूसरा क्या आता है, एडमिनिस्ट्रेटिव ज्यूरिडिक्शन। दूसरा एडमिनिस्ट्रेटिव, इसका मतलब क्या? तो एडमिनिस्ट्रेटिव का मतलब कहलाता है कि मैनेजमेंट करना। तो हाई कोर्ट क्या मैनेज करती है या क्या ध्यान देती है? तो हाई कोर्ट के नीचे आई हुई जितनी भी कोर्ट है ना, जो भी सबॉर्डिनेट कोर्ट्स कहलाती है, उन सबका रिकॉर्ड, उन सबका ध्यान वो ये हाई कोर्ट रखती है। मतलब समझो कि स्टेट के अंदर आई हुई जितनी भी कोर्ट्स हैं, कोई भी एक स्टेट में, जैसे गुजरात स्टेट में, तो गुजरात स्टेट में मेन हाई कोर्ट तो अहमदाबाद में है ना, तो ये अहमदाबाद की हाई कोर्ट पूरे स्टेट में जितने भी केसेस होते हैं, जितनी भी कोर्ट्स आई हुई हैं, तो उन सबका रिकॉर्ड, उन सबका मैनेजमेंट एडमिनिस्ट्रेटिव वो ये हाई कोर्ट करती है। तो हाई कोर्ट ये चेक करती है कि जैसे गुजरात स्टेट में जितने भी कोर्ट्स आए हुए हैं उन सब में काम बरोबर तो चल रहा है ना, सब लोग रूल्स और रेगुलेशन फॉलो तो कर रहे हैं ना, बरोबर ना, वहाँ पे कोई कुछ गलत तो नहीं हो रहा है कि अगर कोई कोर्ट में काम गलत चल रहा हो ना, कि भाई इस भाई समझो कोई सिटी में वो ये कोर्ट में वो काम बरोबर नहीं चल रहा है, तो उसका रिकॉर्ड हाई कोर्ट रखती है और हाई कोर्ट उस कोर्ट को फिर समझाती भी है कि देखो तुम्हारी अदालत में ये काम बरोबर नहीं चल रहा है तो उसे सही तरह से करो। तो ऐसे सजेशन देना, दूसरे कोर्ट को सही रास्ता दिखाना, ये काम भी किसका है, ये हाई कोर्ट का है। ठीक है ना, ये उनका एडमिनिस्ट्रेटिव ज्यूरिडिक्शन कहलाता है और इसीलिए ये हाई कोर्ट भी एक तरह की कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड कहलाती है। सुप्रीम कोर्ट को जैसे कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड कहते हैं ना, तो वैसे ही हाई कोर्ट को भी कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि ये भी पूरे स्टेट में, पूरी कंट्री का तो नहीं, सुप्रीम कोर्ट पूरी कंट्री का रिकॉर्ड रखती है अपने पास, पूरे देश का रिकॉर्ड। जबकि हाई कोर्ट तो हाई कोर्ट पूरे देश का रिकॉर्ड नहीं रखती, लेकिन पूरे स्टेट का रिकॉर्ड रखती है कि पूरे स्टेट में कहाँ कहाँ पर कैसा कैसा केस चला, उसके लिए जज ने क्या फैसला सुनाया, किसको केस का फैसला पसंद आया, किसको नहीं आया, तो ये सब हिसाब किताब, ये सब रिकॉर्ड वो हाई कोर्ट अपने पास रखती है और रेगुलरली उसको चेक भी करती रहती है। हाँ, रेगुलरली चेक भी होता है कि कौन से कोर्ट में क्या फैसला सुनाया गया, वो सही था या गलत था। अगर हाई कोर्ट को लगे ना कि हाँ भाई ये फैसला भले एक महीने पहले वो केस चला था, लेकिन ये फैसला उस जज ने गलत सुनाया है, तो हाई कोर्ट खुद वो केस को रीओपन करती है और फिर से वो केस लड़ा जाता है।
तो इस तरह से सबको सही तरह से न्याय मिले, सबको सही जस्टिस मिले, तो इसके लिए ये काम किया जाता है ना, इसके लिए ये हाई कोर्ट भी काम करती है ना, बराबर। तो देखो आज जैसे हमने ये हाई कोर्ट के बारे में समझा ना, अब बाकी बची हमारी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट। कल सुप्रीम कोर्ट के बारे में देखा था, ये हाई कोर्ट, अब हमारा डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के बारे में, जिसके बारे में अब हम लोग कल के वीडियोस में देखेंगे। Okay, thank you.